हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Multibagger Hunt में। जी हाँ दोस्तों, आज जिस कॉन्फ्रेंस के बारे में, जिस न्यूज़ के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, जो कि पूरे बज़ क्रिएट कर रही है पूरे all over the world, all over the world investor जो है इसके बारे में जो है चर्चा कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इन्वेस्टिंग की दुनिया के भगवान warren Buffett, Oracle of Omaha, उन्होंने देखिए अपनी जो है बर्कशायर हैथवे की fifty fifth annual general meeting में देखिए क्या-क्या बड़ी बातें कही और उसका जो है क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं उनसे, आइए हम इस वीडियो में देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपका स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम उसको आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। या दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, बर्कशायर हैथवे जो कि warren buffet की होल्डिंग कंपनी है दोस्तों, जिसको कि warren buffet होल्ड करते हैं। तो देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। बर्कशायर हैथवे, आपने नाम सुना होगा। देखिए दोस्तों, ये है warren buffet की होल्डिंग कंपनी, जिसके माध्यम से जो एक, एक टूल है जिसके माध्यम से ये शेयर मार्केट में इन्वेस्टिंग करते हैं। देखिए दोस्तों, तो ये बर्कशायर हैथवे का दो बिजनेस है देखिए दोस्तों, वो है इन्वे-, जो है इंश्योरेंस का बिजनेस और जो है इन्वेस्टिंग का बिजनेस। इंश्योरेंस में जो भी प्रीमियम वो गेन करते हैं उस प्रीमियम को वो जाके इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों। तो इस तरह से जो है वो प्रॉफिट कमाते हैं। तो ओरेकल ऑफ ओमाहा इस समय देखिए बर्कशायर हैथवे की fifty fifth general AGM meeting हुई। तो देखिए दोस्तों, हर टाइम, हर टाइम की तरह पूरे वर्ल्ड के जो इन्वेस्टर्स हैं वो काफ़ी एगरली वेट कर रहे थे कि warren buffet अपनी एजीएम में, बर्कशायर हैथवे की एजीएम में क्या कहेंगे प्रेजेंट सिनेरियो को लेके, और जो है उनका क्या अप्रोच रहेगा प्रेजेंट सिनेरियो के लिए, और वो किस तरह से जो है फ्यूचर को जो है एंटिसिपेट कर रहे हैं इस समय। तो देखिए दोस्तों, हर बार की तरह काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है all over the world AGM के, जो जब भी बर्कशायर हैथवे की एजीएम होती है तो उसके लिए काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है। सब जगह से investors, all over the world investors वहाँ पे जाते हैं। जब नॉर्मल सिनेरियो होता है तब वहाँ पे सब लोग जाते हैं, वहाँ पे पहुँचते हैं और फेस टू फेस जो है warren buffet को सुनने की कोशिश करते हैं और वो उनसे कंक्लूजन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं कि क्या वो कहना चाह रहे हैं और जो है उनसे हम जो है क्या सीख सकते हैं। बट दिस टाइम देखिए दोस्तों, ये जो मीटिंग हुई ये वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे हुई, क्योंकि अमेरिका में पूरा लॉकडाउन है, तो इसलिए जो है warren buffet सामने तो आए बट जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू सारे इन्वेस्टर्स को जो है उन्होंने एड्रेस किया। तो देखिए दोस्तों, क्या कहते हैं बर्कशायर, बर्कशायर हैथवे की इस मीटिंग में जो है warren buffet क्या कहते हैं, उनसे हम जो है क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं और जो है इंडियन प्रोस्पेक्टिव में हम इनसे जो है क्या सीख सकते हैं, क्या टेक अवे ले सकते हैं, वो सब हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात है जो उन्होंने कही इस एजीएम में, तो उन्होंने सबसे पहले कहा, he said nothing can basically stop America, you can bet on America.
This statement shows that he is positive that America and the world will come out of this problem, but when he was uncertain about it. देखिए दोस्तों, जहाँ पे भी यहाँ पे मैं कहूँगा अमेरिका, तो देखिए दोस्तों अमेरिका जो है रिप्रेजेंट करता है वर्ल्ड को, और उन्होंने अमेरिका के पर्सपेक्टिव में इसलिए कहा क्योंकि वो अमेरिका में ही रहते हैं, अमेरिका में ही इन्वेस्टिंग करते हैं, तो वहीं के मार्केट को ज़्यादा पहचानते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, उनका जो बिलीव था, फर्म बिलीव है इस प्रेजेंट सिनेरियो में, इस अनसर्टेनिटी में भी उनका फर्म बिलीव है कि हम जो है पूरा वर्ल्ड जो है, अमेरिका जो है इस प्रॉब्लम से जो है बाहर निकल जाएगा, पर कब निकलेगा इसको लेकर वो काफ़ी अनिश्चित थे। देखिए दोस्तों, जब जब उनसे पूछा गया कि कब तक ऐसा हो पाएगा, कब तक वो रिकवरी देखते हैं आगे, तो वो काफ़ी अनसर्टेन थे, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है देखिए दोस्तों वो काफ़ी अनसर्टेन है। कभी भी देखिए ऐसा एज्यूम किया जाता है कि सेकंड वेव भी आ सकती है कोरोना वायरस की, तो इसलिए वो काफ़ी अनसर्टेन है कि कब जो है हम वापस अपने जो है पीक पे वापस दोबारा से पहुंच पाएंगे, उसी लेवल पे पहुंच पाएंगे जो प्री कोविड एरा में हमने अचीव किया था। तो देखिए दोस्तों आगे क्या कहते हैं वो, he gave example of several instances of past when the America's economy came out of trouble, specially of year 1929। He said Dow Jones stood at 381 on September when the America was 140 year, and by November uh, the index fell 48% to 198, and it took another 20 years for the index to revisit that level again. जी हाँ दोस्तों, वहाँ पे उस मीटिंग में, उस एजीएम में उन्होंने बहुत सारे इंस्टेंसेस गिराए, पास्ट में गए वो, क्योंकि वो भी देखिए दोस्तों पास्ट से जो है इंफॉर्मेशन लेना चाहते थे कि कब कब जो है मैनकाइंड को इस तरह के खतरों का जो है सामना करना पड़ा और किस तरह से जो है हमारी इकोनॉमी रिकवर हुई उन इंस्टेंसेस के बाद। तो इस तरह से वो उन, उनको, उन इंस्टेंसेस को जो है कोट करना चाहते थे कि देखिए दोस्तों उनसे हमें पॉजिटिविटी देना चाहते थे पूरे इन्वेस्टर्स को ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड कि देखिए भले ही देर लगे बट निश्चित है कि हमारी इकोनॉमी वापस जो है रिवाइव करेगी, ये तो निश्चित है। वो इस तरह से उन्होंने पूरे एजीएम में कहा कि ये पूरा निश्चित है, ये पूरा सर्टेन है कि इकोनॉमी जो है रिकवर तो करेगी, पर कब तक करेगी ये अनसर्टेनिटी है देखिए दोस्तों। तो इसीलिए वो देखिए पास्ट के इंस्टेंसेस उन्होंने गिनाए, उन्होंने 1929 का एग्जांपल दिया, जबकि दो महीने सितंबर में 381 पे डाउ जोन्स था और नवंबर में वो गिर के 198 हो गया, और उसके बाद वापस 381 पहुंचने के लिए उसको 20 साल लग गए दोस्तों। इस तरह इस दौरान में बहुत सारे वर्ल्ड वॉर हुए, स्पेनिश फ्लू हुआ, इस तरह के उन्हें जो है इकोनॉमी ने काफ़ी खतरे देखे, और इसके बाद ये सर्टेन था कि वो वापस ज़रूर जाएगा, उससे भी आगे बढ़ेगा, बट इतना टाइम उनको लग गया। So he was trying to make everyone cautious that recovery can be very slow. तो इससे वो सब लोगों को, सब इन्वेस्टर्स को ये कॉशियस बताना चाहते थे, उनको जो है सावधान करना चाह रहे थे कि आप जो है बिल्कुल हड़बड़ाहट में आप देख रहे हैं कि कोई भी स्टॉक जिसको आप लेना चाहते थे वो गिर गया है, आप बिल्कुल कूद पड़े सारे पैसे लेके, तो इस तरह की हरकत बिल्कुल मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि काफ़ी जो है रिकवरी जो है स्लो हो सकती है।
तो देखिए दोस्तों, he said that in 2020 United State is far better country and as well as incredibly more wealthy country than it was in 1929। देखिए दोस्तों, वो कहना चाहते हैं कि अभी जो 1929 का अगर हम कंपेयर करते हैं वो 1929 की सिचुएशन से, तो इस समय जो वर्ल्ड है और जो यूनाइटेड स्टेट है वो काफ़ी बेटर पोजीशनड है। काफ़ी देखिए वर्ल्ड पूरा कोऑर्डिनेटेड वे में काम कर रहा है। उस समय तो सब लोग, सब नेशंस जो है आपस में लड़ रहे थे, वर्ल्ड वॉर हो रहा था, तो इस समय जो है काफ़ी कोऑर्डिनेटेड वे में काम कर रहा है। इस समय वर्ल्ड जो है काफ़ी अमीर है, काफ़ी प्रॉस्परस है, काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं वर्ल्ड के पास इस प्रॉब्लम को टैकल करने के। तो वो एज्यूम करते हैं कि अगर अगर जो है प्रॉब्लम इतनी सीवियर होती है जैसे कि 1929 में हुई थी, तो हमें जो है इतना टाइम नहीं लगना चाहिए वापस जो है अपना लेव-, उसी लेवल को जो है प्री कोविड लेवल को गेन करने में। तो देखिए दोस्तों, in the recent crash of March 2020 he has not bought any share. It is difficult to digest this from the man who relish when the markets are down, when everyone is fearful. देखिए बहुत सारे लोग इस बात को डिस्कस कर रहे हैं कि जब हमेशा आपने देखा है कि जब भी 2008 का संकट हुआ, इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ, 1974 का क्राइसिस हुआ, 1972 का क्राइसिस हुआ, तो उस समय देखिए दोस्तों जब भी क्राइसिस होते थे warren buffet आते थे और उनको जो है उस टाइम पे ही सबसे ज़्यादा मज़ा आता था, क्योंकि वो उस समय उनको वो, वो अच्छी अच्छी कंपनियां बहुत ही अच्छे दाम पे, बहुत ही लो लेवल पे उनको आराम से मिल रही थी दोस्तों। तो इस तरह से वो इंजॉय करते हैं जब मार्केट में पैनिक होता है। पर ये देखिए दोस्तों, जिस समय ये मार्च 2020 का जो क्राइसिस हुआ, जो, जो पैनिक हुआ, जो, जो मार्केट गिरा था, मार्केट का जो क्रैश हुआ था, उस मार्केट में warren buffet ने कुछ भी बाय नहीं किया दोस्तों। तो इससे आपको पता चलता है कि जो सीवियरिटी है उसकी ग्रेविटी कितनी है, इस प्रॉब्लम की ग्रेविटी कितनी है कि उस क्रैश में warren buffet जो कि हर क्रैश में बाय करते थे, उनको जो है पसंद था क्रैश, जब भी लोग पैनिक में होते वो उस समय बाय करते थे। तो इस पैनिक में, इस पैनिक की सिचुएशन में जो मार्च में जो क्रैश हुआ उस समय उन्होंने कुछ भी स्टॉक बाय नहीं किया। This shows that there is lot of uncertainty and this is not the right time to invest in bulk. इससे पता चलता है कि ये करेक्ट टाइम नहीं है, अभी भी मार्केट जो है अपने बॉटम पे नहीं है और हमें जो है बल्क बाय तो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। देखिए बर्कशायर हैथवे के थोड़ा अभी फाइनेंशियल उन्होंने बताया, थोड़ा देख लेते हैं कि किस तरह के कैश पे वो बैठे हुए हैं, फिर भी जो है उन्होंने कुछ भी बाय नहीं किया। अब देखिए दोस्तों कितना कैश है उनके पास। Berkshire Hathaway currently has a cash of around 137.30 billion dollar, that is roughly equals to 10 lakh crore in Indian rupees. जी हाँ दोस्तों, उनके पास अभी जो कैश है बर्कशायर हैथवे के पास इतना सारा जो है कैश जो है warren buffet होल्ड करके बैठे हुए हैं। वो वेट कर रहे हैं कब जो है राइट अपॉर्चुनिटी आए।
Right right? अभी उनको लगता नहीं है कि जो रिसेंट क्रैश हुआ कि ये इससे जो है मार्केट का बॉटम है और उनको जो प्रिडिक्ट वो उन्होंने जो अभी पास से जो उन्होंने रेफरेंस लिया है तो उन्हें लगता है कि जो रिकवरी होगी काफ़ी स्लो होगी हो तो उनके पास बहुत टाइम है ये जज करने का कि उनको किन कंपनीज़ में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। अभी भी उनको जो है जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अभी उनको जो है कोई भी कंपनीज़ जो है अट्रैक्टिव नहीं लगती। तो देखिए दोस्तों 10 लाख करोड़ का जो है उनके पास कैश है। जी हाँ दोस्तों 10 लाख करोड़ जो है इंडिया की जो टॉप मोस्ट कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज़, उसका मार्केट कैप भी 10 लाख करोड़ नहीं है होगा। देखिए दोस्तों तो the market capitalization of Berkshire Hathaway is around 443.79 billion dollar, that is रफली 17% down from the last year. जी हाँ दोस्तों, बर्कशायर हैथवे की जो मार्केट कैप है वो है 443.79 बिलियन डॉलर्स। या दोस्तों ये कम से कम आता है 30 लाख करोड़ के करीब। देखिए दोस्तों 30 लाख करोड़ जो इंडिया का एनुअल बजट होता है उसकी जो है उसके बराबर जो है उनकी कंपनी की मार्केट कैप है और उसका वन थर्ड जो अमाउंट है वो अभी उनके पास कैश में पड़ा हुआ है। तो आप सोच सकते हैं उनके पास कितना कैश है, कितना सारा कैश वो अभी होल्ड करके बैठे हुए हैं और वो अभी अनसर्टेन है कि सिचुएशन किस तरह से पैन आउट होगी। और अभी वो वेट एंड वॉच की सिचुएशन जो है, वेट एंड वॉच की जो है पॉलिसी जो है अपना रहे हैं इस समय। देखिए दोस्तों, तो इस समय वो इससे हम यही सीख सकते हैं दोस्तों कि आप अपना कैश को होल्ड कीजिए, आप अभी जो है एकदम से जंप मत कीजिए किसी भी कंक्लूज़न में। और अगर आपको दिख रहा है कि कोई भी स्टॉक डाउन हुआ है तो आप जस्ट एक एसआईपी कर सकते हैं, उसमें धीरे धीरे इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट बिल्कुल भी बल्क बाय बिल्कुल भी मत कीजिए। जब इतना बड़ा आदमी इतना सारा कैश लेके भी बल्क बाय नहीं कर रहा है, वो चाहते तो कुछ भी थोड़ा बहुत बाय कर देते, एक दो बिलियन डॉलर यानी कि हज़ार दो हज़ार करोड़ तो इस तरह से ही बाय कर सकते थे, बट नहीं, वो नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको अभी अनसर्टेन है वो इस तरह की सिचुएशन को लेके। So unlike other economic crisis, Warren Buffett has not come out to take the advantage of corrected stock prices. तो इससे पता चलता है कि और बिल्कुल और क्राइसिस जैसे 2008 में जो क्राइसिस हुआ, जैसे ही क्राइसिस हुआ उन्होंने जो है बाय करना स्टार्ट किया। पूरे क्राइसिस के दौरान वो बस बाय करते गए करते गए, अलग अलग छोटे छोटे इंस्टॉलमेंट में जो है कंपनीज में जो है स्टेक बढ़ाते गए बढ़ाते गए जैसे जैसे क्राइसिस हो रहा था। बट इस समय जो है उन्होंने कोई भी इसका एडवांटेज लेने की कोशिश नहीं की है क्योंकि वो अभी अनसर्टन है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों क्या क्या conclusion and in the end last में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे हमारे इन्वेस्टर्स को, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनको मैं क्लियरली जो है कंक्लूजन ड्रॉ करके आपको बता रहा हूँ कि हम किससे जो है क्या सीख सकते हैं। पहला, firstly market is currently not at its bottom. बिल्कुल भी देखिए दोस्तों, बिल्कुल सही बात है, मार्केट जो है इस समय अपने बॉटम पे बिल्कुल भी नहीं है। तो प्लीज़ ये मत सोचिए कि आप पूरा अपना बल्क बाय कर देंगे क्योंकि मार्केट अब बॉटम बना चुका है, बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। There is a lot of uncertainty about the future. जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। कोविड नाइन्टीन किस तरह से पैन आउट होगा, किस तरह से आगे की कुछ दो चार महीने गुजरेंगे, ये कोई नहीं जानता। और आप समझ सकते हैं पूरा क्वार्टर जो है ख़त्म होने वाला है, एक महीना हो चुका है अप्रैल का, मई भी होने का, और मई में भी लॉकडाउन है। शायद देखिए दोस्तों ये लॉकडाउन एक्सटेंड भी हो सकता है। तो देखिए दोस्तों दो महीने तो एक क्वार्टर के अगर चले गए तो इस समय आप समझ सकते हैं कंपनीज़ की जो है अर्निंग पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो अब देखिए दोस्तों the best thing one can do is to hold the cash and do not indulge in bulk buying. देखिए मैं कब से अपनी वीडियोस में हमेशा बताता हूँ दोस्तों कि अपने सब्सक्राइबर को प्लीज़ बल्क बाय मत कीजिए, कैश होल्ड कीजिए, कैश अपने पास रखिए, लास्ट पे बहुत मौका मिलेगा आपको जो है अपनी बेहतरीन कंपनीज और तब जो है सिचुएशन सर्टेन होंगी तो आप देखिए दोस्तों आप बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। The best advice he gave the retail investor is to invest in S&P 500। जी हाँ दोस्तों, S&P 500 जो कि उनका इंडेक्स फंड है उसमें इन्वेस्ट करने की उन्होंने राय दी है इन्वेस्टर्स को, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, जो छोटे निवेशक हैं, उनको उन्होंने राय दी है आप और हम जैसे को कि जो है इंडेक्स फंड में जो है निवेश कीजिए। तो अगर हम इंडियन प्रोस्पेक्टिव से अगर इसको देखेंगे, for Indian perspective to invest in index fund और म्यूचुअल फंड, तो इंडियन पर्सपेक्टिव से हम समझ सकते हैं कि या तो हमें म्यूचुअल फंड के थ्रू ही इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, अपनी सिप को कंटिन्यू रखना चाहिए, या फिर इंडेक्स फंड को लेना चाहिए। वहाँ पे देखिए दोस्तों इंडेक्स फंड का ज़्यादा क्रेज़ है, हमारे यहाँ म्यूचुअल फंड का लार्ज कैप, स्मॉल कैप और मिड कैप फंड का जो है ज़्यादा क्रेज़ है, क्योंकि वहाँ पे जो है अपॉर्चुनिटीज़, वहाँ जो है किसी कंपनी को ढूंढना, नई कंपनी को ढूंढना और जो कि ग्रो करेगी उसको ढूंढना काफ़ी डिफिकल्ट है दोस्तों। तो वहाँ पे जो है सिर्फ इंडेक्स पे जो है फंड पे आप बेट कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो है हम तो इमर्जिंग इकोनॉमी है, यहाँ पे कोई भी कंपनी किसी भी लेवल तक पहुँच सकती है, बहुत सारी कंपनीज़ के पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, यहाँ तो ग्रो कर रही हैं, तो इसलिए जो है यहाँ के म्यूचुअल फंड्स में आप जो है निवेश कर सकते हैं और जो निवेश कर रहे हैं वो कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी सिप को। Recovery can take years but also decades. Recovery can take months, years, but also decades. So invest by keeping these in mind for long term only, strictly not for short term goal. जी हाँ दोस्तों, अब जो सिचुएशन है प्लीज़ शॉर्ट टर्म गोल के लिए, अगले तीन चार साल के गोल के लिए बिल्कुल भी मार्केट में इन्वेस्ट मत कीजिएगा दोस्तों। अभी जो है रिकवरी उनके अकॉर्डिंग मंथ्स भी ले सकती है, मंथ्स नहीं ईयर्स भी नहीं, और डिकेड्स तक जो है रिकवरी जा सकती है दोस्तों। जैसे कि लास्ट टाइम की रिकवरी मैंने आपको बताया बीस साल लगे थे, तो हमारे पास रिसोर्सेज भले ही ज़्यादा हैं, बट देखिए दोस्तों किस तरह से ये पैन आउट होता है। तो ये जो है आप समझ लीजिए, आपकी इस माइंड, इस चीज़ को अपने माइंड में रखिए कि रिकवरी जो है डिकेड्स, दशकों में भी पहुंच सकती है दोस्तों। उस प्री कोविड एरा को अचीव करने के लिए, प्री कोविड जो लेवल है मार्केट का, उसको अचीव करने के लिए जो रिकवरी है वो जो है दशकों तक पहुँच सकती है। तो इसलिए आप जो है इस तर, इस चीज़ को अपने माइंड में रखिए और सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कीजिए, शॉर्ट टर्म गोल के लिए बिल्कुल जो है मार्केट में मत आइए। तो इन the end देखिए दोस्तों, मैं एक warren buffet का जो इम्पोर्टेंट जो एक फ्रेज़ जो यूज़ करते हैं उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। Always be cautious and be willing to lose out on an opportunity than to jump too soon. जी हाँ दोस्तों, कॉशियस रहिए, हड़बड़ाहट में, जल्दीबाजी में किसी अपॉर्चुनिटी पे कूदने की जल्दी मत कीजिए। आप अपॉर्चुनिटी मिस करना अफोर्ड कर सकते हैं दोस्तों, बट अगर आप जल्दीबाजी में कूद के गलत डिसीजन लेना अफोर्ड नहीं कर सकते।
तो देखिए दोस्तों, वो हमेशा कहते हैं I don't worry about the things that I miss. वो हमेशा जो है कॉशियसली डिसीजन लेते हैं दोस्तों, क्योंकि मनी को प्रिजर्व करना सबसे बड़ी बात है। उनका जो सबसे मेन जो कोट है, जब से सबसे फेमस कोट है, is to preserve your money. सबसे बड़ी बात होती है अपने पैसे को बचाइए। तो वो बेटर है कि अगर आप जो है कोई अपॉर्चुनिटी मिस कर सकते हैं, बट आप पैसे को लूज़ करना जो है अफोर्ड नहीं कर सकते दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए। एक बार फिर मैं आपसे कहना चाहता हूँ, प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।